सबी श्रेंट का इस वीडियो में स्वागत है एपी और जीपी सीरीज के क्वेश्चेंज चल रहे हैं एडिशन क्वेश्चेंट बैंक फोर सीए फाउंडिशन क्वेश्चेंट का जो कंसेप्ट है आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफीशल होने वाला है बहुत कुछ आप फाउंड प्लस 17 देन दा चंप्स ओफ टू सिरीज अर इकल मला हमको ट्रम फाइन करनी है कौन सी ट्रम इन दो एपी सिरीज की इकल होगी जिनके समों फैन ट्रम्स का रेश्चो हमको गिवन है ठीक है तो सबसे पहले समझते हैं फर्स्ट ट्रम जो है यहां पर ले लेते हैं फर्स्ट ट्रम के लिए जो वैल्यू आपको रेशो की जो वैल्यू गिवन है वो है 7N-5 और फर्सट ट्रम की जो वैल्यू है आपको गिवन है 5N-17 और आपको बतायते हैं जो सम उफ एन ट्रम्स होगा फर्स्ट एपी सिरीज के लिए आजएगा 7N-5N देखो यह कंसप्ट है कि कोई भी AP series का sum of n terms होता है वो n में quadratic equation होता है लेकिन इस उमें constant value नहीं होती इसलिए ये sum जो है इसका ratio है इसलिए इन में से n common आके cancel हो चुका है बाकि इसकी nth terms का जो sum है उसका जो equation है वो इस तरह से बनेगा n हमेशा square होगा इसके बाद single भी हो सकता है ऐसे ये देखो आप s n इसका हो जाएगा 5 n square प्लस 17 n ये आपको sum में आजाना चीए कि कोई भी AP series है उसका sum of n terms n में quadratic equation होगा जिसमें constant value नहीं होती है बिल्कुल नहीं होती है या 0 होती है ठीक है single constant value आप समझगे होगे अब इसकी first term हम जब find करते हैं a तो यहाँ पर n की जंगा 1 रख देते हैं तो ये 7-5 7-5 आजाएगा 2 और इसके लिए जो first term आती है वो आजाएगा 5 प्लस 17 22 first term के लिए आपको n की जंगा 1 रखना पड़ेगा तब आपको किसी भी आजाएगा अब जब हमको यहाँ का इसका common difference find करना है तो n square के coefficient का twice होता है n square के coefficient का क्या होगा twice यहाँ पर n square का coefficient कतना है 7 यह भी आपको समझगेना है कि यह जो है d कैसे find करेंगे easily और fast तो n square का coefficient का twice होजाएगा तो इसका common difference कितना है आपके समने 14 और second जो series है उसका common difference आपके समने आजाएगा यहाँ और 5 n square है 2 into 5 then 10 आजाएगा तो इस तरह से देखो किसी भी एपी इस series में आप AOD को यह दि फाउंड कर लेते हो तो AOD को find करने के बाद आप easily उस series को बना सकते हो इसलिए मेरा focus AOD रहेगा हमेशा तो आपने अभी तक क्या सिखा आपने अभी तक यह सिखा कि आपको sum of n का ratio दे रखा था इसलिए आपको first और second series का अलग-अलग sum of n की equation बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा n का multiply करना पड़ेगा इसलिए तो इन्टू 510 तो first series आपके सामने क्या बनती है देखें first series आपके सामने बनती है 2 2 में 14 जब मैं पलस करता हूं तो कितना आजएगा 16 में फिर 14 में क्या करूंगा पलस करूंगा तो कितना आजएगा 30 आजएगा फिर 44 आजएगा फिर 58 आजएगा और फिर 72 आजएगा इस तरह से हमारी जो series है वो बढ़ते रहेगी एक और निकाल लेते हैं या आजएथा 86 इस तरह से हमारी first series आजएगा अब second series जो है वो हमारे सामने क्या आती है वो देखें second series हमारी start होती है first time 22 से 22 में 10 प्लस करता हूं तो कितना जाता है 32 32 में 10 प्लस करता हूं तो कितना जाता है 42 42 में 10 प्लस करता हूं तो कितना जाता है 52 फिर 62 और फिर 72 और फिर 82 ठीक है अब देखो यहाँ पे common difference दोनों का अलग-अलग है अब इसका कोई भी terms जो आएंगी वो equal नहींगी मैंने देखा यहाँ पर जो है 72 इसमें आ रहा है और 72 इसमें आ रहा है तो question की language दुबारा समस्ते देन दा कौन सी terms जो है दोनों series की equal होगी तो मैंने देखा इसकी 72 terms जो है यह कौन सी में आते 123456 123456 तो question की easy language से हमें पता चलता है कि sixth term जो है वो क्या हो जाएगी इसकी equal हो जाएगी sixth term इसलिए इस question का जो answer आएगा वो आएगा six है अब आप को गए sir यह तो six है आपने easily AP series find करके find कर लिया है मालनों यह AP series में मालनों बहुत बड़ी value जो है एक दूसरे के equal हो जैसे मालनों 20 में हो तीस में हो या पचास में value हो तो इसका formula जो है वो यह आजाएगा tn1 equal है tn2 first term के लिए n terms और second term के लिए जो है n terms जो है कौन सी equal होगी तो इसके लिए आपको a first term के लिए a plus n minus 1 a plus n minus 1 into d और यह भी a plus n minus 1 into d दोनों का formula गाने पड़ेगा यहाँ पर first term के लिए a1 d1 ले ले लेता हूं यह a2 d2 ले ले लेता हूं वैसे मैंने easy method से बता तो दिया है लेकिन मालनो suppose गरो के यह यह यहाँ पर 6th term equal ना आए यहाँ पर 6th की जगा 60 means your term है 60th term जो है वो equal आजाए तो find कैसे करेंगे तो हम ऐसे calculate नहीं कर सकते है इसलिए हम यहाँ यहाँ पर फोर्मल लगाते है 2 plus n minus 1 यहाँ पर d की विलो हमारे सामने कितनी है 2 plus n minus 1 d की विलो हमारे सामने है 14 और यहाँ पर है 22 plus n minus 1 और d की विलो मेरे पास कितनी है 10 अब इसको easy करके easy method से मैं n की विलो find कर लेता हूं 2 plus 14 n minus 14 is equal to 22 plus 10 n minus 10 तो यहाँ जाता है हमारे पास 14 n minus 12 और यहाँ जाता 10 n plus 12 तो इसको जा मैं सोल करता हूं तो यह value इदर आजेगी 14 n minus 10 n is equal to 12 plus 12 और यहाँ जाता 4 n is equal to 24 then n की विलो कितनी है जाती 24 और 4 n की विलो 6 हाँ जाती then 6th terms equal होंगी दोनों series की तो यह मैंने आपको short way में भी बता दिया है और मैंने आपको concept भी बता दिया है कि किस तरह से हम जो nth term कौन सी nth term equal होगी वो find कर सकते हैं और basically इसमें आपने सिखा क्या कि इसके जो nth term है वो कैसे मलब एंth term नहीं स्वाइन टर्म जो है वो हम कैसे find करेंगे ठीक है यहां पर इसके लाबा दो तीन चार पांच नहीं ले सकता हूँ मैं मलब मैं आपको यह लिखके बताया था हूँ जैसे मालनों सब पहुंच कोई एपी सिरीज आपके समने इस तरह से दिरिखिया है SN is equal to 7N square plus 5N plus 2 तो यह एपी सिरीज के एंth term का सम नहीं हो सकता है यहां पर 2 आगया इसके लिए जरूरी है कि single constant value आपकी 0 होनी चाहिए जबी यह 100% और 100% एपी सिरीज के एंth term का सम है और उसी की equation है और जो एपी सिरीज में एंth term जो होती है एंth term वो linear equation होती है n में तो यह concept है तो यह concept में आपका क्लियर कराना चाहरा था और उमेद करता हूँ कि आपको यह question सम में है और फिल भी कोई confusion है तो आप मुझे comment box मे लिखना हो question number section बिल्कुल easy question है find three numbers in AP whose sum is 6 and product is minus 24 ठीक है अब देखो minus 24 product बता दी आपको इसका मतलब यह दोनों value नहीं हो सकती है क्यों नहीं हो सकती है क्योंकि इनका product तो sum आएगा इनका product तो plus में आएगा ठीक है 5 को 3 से multiply गरा तो 8 आ रहा है 7 को 4 से multiply गरा तो 28 आ रहा है और इसको multiply गरूंगा तो कितना जाएगा minus 3 तो right answer जब मालो किसी भी question में तीन option नहीं होंगे तो चोथा option अपने आप हो जाएगा यह बी एक short method है question का answer find करने एक्जाम में वैसे आप इसको check कर सकते हो यह एपी सीरीज है minus 2 और 2 के बीच में 4 का difference है और इन दोरों के बीच में 4 का difference है और इन तीनों का method है a minus d a और a plus d माननी है मनलब हम question को इस वे में नहीं करेंगे हम कर सकते है इसको a minus d a और a plus d मानके three terms ताकि हम इसको plus करें तो d से d क्या जाए cancel हो जाए easily हमारे पास किसके वेलू हो जाए a के वेलू हो आजए तो आपने बिल्गुल सिंपल देखने मैं question को follow करूंगा तो बहुत easy way मैं इसका answer find कर सकता हूं equation से भी कर सकता हूं वैसे मैंने देखा कि इन दोनों का product minus में आ रहा है इन दोनों का product